हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी रागी का हलवा। इसे नचनी भी कहते हैं। आज की ये खास recipe मैं बच्चों के लिए लेकर आई हूँ। रागी बहुत अच्छा सोर्स है आयरन, कैल्शियम और प्रोटीन का। अगर हम बच्चों को रागी बेस्ड recipe देते हैं तो उनके ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा रहता है। ब्रेस्ट फीडिंग मॉम के लिए भी अच्छा है, वो भी ले सकती हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने रागी का पैकेट लिया है, इसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूंगी। यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। ज़रूरी नहीं है कि ये सारे ड्राई फ्रूट्स आपको लेने ही हैं, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स को मैं क्रश कर रही हूँ, इससे बच्चे को खाने में आसानी होगा। अगर आपका बेबी आठ मंथ के ऊपर है और दस से बारह मंथ के नीचे है तो आप ड्राई फ्रूट्स का पाउडर भी यूज कर सकते हैं कुकिंग के लिए। अगर आपका बेबी ड्राई फ्रूट्स खा लेता है तो आपको क्रश करने की ज़रूरत नहीं है, आप बिना क्रश किए हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स आप अपने बच्चे के एज के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स मैंने क्रश कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे लिया है पैन और इसमें मैं एक चम्मच घी ऐड कर रही हूँ। घी मेरा मेल्ट हो गया है। अब मैं दो चम्मच रागी का आटा ऐड कर रही हूँ। इससे एक कटोरी आराम से तैयार हो जाएगा। इसे बस दो से तीन मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करना है। इसे आप अच्छे से मिक्स कर लें, फ्लेम को हाई बिल्कुल भी ना करें। ये हल्का रोस्ट हो गया है। अब मैं इसी वक्त ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स के साथ फिर से हम इसे दो से तीन मिनट रोस्ट करेंगे। आप देख रहे हैं इसका कलर चेंज हो गया है, ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब मैं इसमें एक कप दूध ऐड कर रही हूँ और इसी कप से एक कप पानी ऐड कर रही हूँ। फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम ही रखा है। इसे आप चलाते ही रहें क्योंकि रागी बहुत जल्दी दूध और पानी सोख लेता है। इसे आप अच्छे से मिक्स कर लें, लम्स बिल्कुल भी ना छूटे क्योंकि बच्चे को अच्छा नहीं लगता है। आप अपने बच्चे के एज के अकॉर्डिंग पतला या गाढ़ा रख सकते हैं। अगर आपका बेबी छोटा है तो ये बिल्कुल सही है, आप इस वक्त फ्लेम को बंद कर सकते हैं। मैं थोड़ा और पकाऊंगी। आप इस वक्त शुगर या फिर जैगरी पाउडर यूज कर सकते हैं, मैं नहीं यूज कर रही हूँ, मैं हनी के साथ सर्व करूँगी। ये हल्का गाढ़ा हो गया है, हलवा बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल परफेक्ट बना है। अब मैं इसे एक बॉल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। अब मैं इसके ऊपर हनी ऐड कर रही हूँ। हनी से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप भी गार्निशिंग के लिए ऊपर डाल सकते हैं, बच्चों को बहुत अच्छा लगता है।
आप ये रेसिपी एक साल के ऊपर के बच्चे को आराम से दे सकते हैं। Start of the day morning breakfast में अगर आप बच्चों को देते हैं तो रागी से कैल्शियम, प्रोटीन और नेचुरल आयरन मिल जाता है। मिल्क, ड्राई फ्रूट, हनी सब कुछ मिल जाता है और बच्चे इंजॉय भी करते हैं, उनके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो आप भी ट्राई कीजिए, अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.